हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू आव सिखें आज मैं ये देक वार्मर लाई हूँ जिसे मैंने 5-6 साल की बेबी के लिए बनाया है इसे बनाना बहुत ही आसान है और बिगनर्स भी इसे आसानी से बना सकते हैं इसे मैंने बहुत ही अच्छी तरीके से समझाया है इसी पैटर्न से आप बड़े बच्चों के लिए या खुद के लिए भी आप बना सकते हैं इसे मैंने वर्दमान के नार्मल लुल से बनाया है और 9 नमबर की सलाई से हैं तो चलिए फ्रेंड्स हम इसे बनाते हैं यह हमारा वर्दमान का सिंपल बुल्न है और इसे बुलने के लिए हम नौ नमबर की सलाई पे सिंगल ठ्रेट से 50 फंदे डालेंगे तो मैंने 50 फंदे डाल दिये हैं सबी फंदों को हम उल्टा बूलेंगे सारी बुनाई हमें उल्टा उल्टा बूल के ही कम्प्रीट करनी है प्रंट साइड से भी हम सबी फंदों को उल्टा बूलेंगे और रॉंग साइड से भी हम सबी फंदों को उल्टा बूलेंगे दुम्दों तरफ से हमें उल्टा उल्टा ही बिलना है तो पहली लाइन में हम सभी फंदो को उल्टा बूल दिया अब हम आ जाएंगे रॉंग साइड में पहले फंदे को स्लिप करेंगे उनको गुमा कर वापस अपनी तरफ लेंगे और अब शेज सभी फंदो को उल्टा बूलेंगे कि दूनों तरफ से हमें उल्टा उल्टा ही दिखाते हैं तो रॉंग साइड से हमने सभी फंदो को उल्टा बूल दिया अब यह हमारा तीसरा लाइन है और सामने से तो पहले फंदे को ऐसे नीच वाइस दिप करेंगे उनकर वापस अपनी तरफ लाएंगे और अब की हम 24 फंदा उल्टा बुनेंगे तो यह दो हुआ तीन चार पांच छे ताथ आठ नो दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह दोलह शत्रह अठारह उन्निस बीस इक्किस बाइस टेज़ तो हमने 24 फंदों को उल्टा बुन दिया अब हम यह लास्ट के 26 फंदों को नहीं बुनेंगे बलकि यहीं से हम वापस टर्न करेंगे अब उनको अपनी और करेंगे इस 24 फंदे को स्लिप करेंगे और शेज फंदों को उल्टा बुन को तो मैंने इस सभी फंदों को इल्टा बुन लिया अब हम फिर आजाते हैं सामने की तरफ और यह हमारा पांच वा लाएं तो पहले फंदे को ऐसे नीच वाइस निवाइस उन अपने और करेंगे और अपकी हम बारा फंदा उल्टा बुनेंगे ये पहला फंदा हो गया दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस ग्यारह और बारा फंदों को उल्टा बुनने के बाद हम यहीं से लौट जाएंगे आगे के फंदे हमें नहीं बुनने हैं यहीं से हम वापस लौट जाएंगे बारा में फंदे को स्लिप करेंगे उनको थोड़ा से टाइट करेंगे और ग्यारा फंदे जो हैं उन्हें हम उल्टा बुनेंगे इस तरह हमारा छे लाइन कम्प्रीट हो गया उसे हमने तीन भावू में बाटा है पचास फंदे को तीन भाव पहले लाइन में हमने सभी फंदों को उल्टा बुना था तीसरी लाइन में हमने 24 फंदों को उल्टा बुना उसके बाद हम बाकी फंदों को चोड़कर यहीं से वापस लोगें फिर पांस्टमे लाइन में हमने 12 फंडों को उल्टा बुना और यही से हम वापस ब्जाल के जाए अब यह हमारा सातवी लाइन है तो सातवे लाइन में देखें क्या करेंगे, पहले फंडे को ऐसे ने जबा स्लिट लिट करेंगे, उन को अपने देखेंगे और सात्वी लाइन में सभी फंदों को उल्टा बुलना है यहां एंड तक हमें सभी फंदों को उल्टा बुलना है तो आमने सभी फंदों को उल्टा बुलना है अब हम आ जाएंगे रॉंग साइबना है पहले फंदे को हम ऐसे नीट वाइसलिट करेंगे उनको अपनी शरक करेंगे और सभी फंदों को उल्टा बुलना है है यानि हमारा दूसरा लाइल सभी फंदों को हमें उल्टा बुलना है तो हमने सब भी फंदों को उल्टा बुलना है अब हम आज आएंगे सामने के तरह पहले फंदे को ऐसे नीट वाइसलिप करेंगे उनको अपनी हचर देिज़-ञात है 24 पंदे को बुनने के बाद हमें यहीं से चर्ण कर जाना है पहले पंदे को स्लिप कर लेंगे और 6 पंदों को हम से उल्टा बुनने के अब हम फिर सामने की तरफ हैं और यह हमारा यारवा लाइन है पहले पंदे को स्लिप करेंगे उनको अपनी व किरेंगे और 12 पंदा हम उल्टा बुने के बाद हम यहीं से तर्ण कर लेंगे पहले फंदे को स्लिप करेंगे और शेस ग्यारा फंदे को हम उल्टा बुलेंगे तो देखिए फ्रांक्स हमने बारा लाइन कम्प्रीट कर किया है यहां पे देखिए एक, दो, तीन, चार, पान, छे, यहां पे छे धारियां आई हैं यहां बीच में देखिए तो एक, दो, तीन, चार और उपर की तरफ देखिए तो एक, दो, दो, उल्टे फंदो की धारियां यहां उपर दो, बीच में चार और नीचे, छे, एक बार हम बुनाई करना शुरू करेंगे और सभी फंदो को उल्टा बुनेंगे दूसरी बार में हम 24 फंदों को उल्टा बुनने के बाद हम टर्न कर लेंगे, फिर तीसरी बार में हम 12 फंदों को बुनेंगे और वापस लोड़ जाएगे, इन्हे छे लाइनों को हमें बार बार रिपीट करना है, तो मैं थोड़ा सा बुल लेती हूं, फिर आपको दिखाते उपर की तरफ 48 धारिया है, मिडिल में 96 और नीचे की तरफ 144 तो हमारी इतनी धारिया तयार हो गई हैं, टोटल उपर की तरफ मैं 50 धारिया बनाओंगी यानि कि ऊपर की तरफ 100 लाइन, बीच में 200 लाइन और नीचे की तरफ 300 लाइन कम्प्रीट होगा यदि आपको बड़ा बनाना हो तो आप मैंने 50 फंदे डाले हैं आप इसमें 65 फंदे डालेजेगा और जिस भी साइज का बनाना हो तो पहले उसका गलाद नाप लिजी वाइन स्टेप से फिर इसको बनाने के बाद आप ऐसे नाप के किसी भी साइज का बना सकते हैं और नीचे पंदो की संख्या बढ़ा देज़ेगा और इसे ऐसे नाप किया आप किसी भी साइज का बना सकते तो अब हम इसको कंप्रीट करते हैं तो यह हमारा 49th रो है पहले पंदे को हम ऐसे लीट वाइस लिप करेंगे उन अपनी हो करेंगे और अब की हमें पूरी पंदो क को इना अब हम आजाते हैं तो पहले पंदे को हम ऐसे नीट वाइस लिप कर लेंगे और हमें सभी पंदो को कर देखें यहां पर हमारा उन कम खतम हो गया है अब हमें यहां पर दूर्चा गोला लगाना है तो इसके लिए क्या करेंगे तो दोनों धाबों को ऐसे लेंगे और एक ऐसे हम गात लगाएंगे अब यह इसका दूर्चा यहां पर है तो ऐसे हम इसके नेचे से लाएंगे और पूरा इसे राउन करके एक हमने दूर्च की तरह बनाया अब इस लूप से हम इस धागे को ऐसे निकालेंगे अब देखें जब हम इन दूर्चा अब देखें जब हम इन दूर्चा इसको ऐसे करेंगे ताइट करेंगे और पिर अब इन यह से जो निकले हो जी रहा है इसको हम ताग देगे अब इसको हम कितना भी खीचेंगे यह खुलेगा नहीं और बुनाई करने पर यह गार्ण दिखाई नहीं देगा यह हमारा राग पता नहीं चलेगा हमने रॉंग साइट से सभी फंदों को उल्टा बन गया है हमारा 49 फ्रों कंप्रीट अब हम फिर सामने की तरफ हैं अब हमें 24 फंदों को ही उल्टा बना है पहले फंदे को स्लिप किया दू तीन कि चार पाट ज किर सो अ सबता है ऱ यह ऑता देगा Но इंडर ऐसेह पर हैं तेये बनर फिर दूंम जल मोग कर दोंदों कर पर यहीं से हमें लॉट जाए हमें पंडे को हम इस पंडों को हम उल्टा बुल लिया अब हम फिर आयाते हैं सामने के अब हमें सिर्फ बारा पंडों को ही बुलना है पहले फंडे को स्विफ किया उल्ट ब emission फिर्फ 11 फंडे को और बना हमें। जो हुआ solution क्यें हैं 10 11 12 अब हमें यहीं से लोट जाना है और पहले फंदे को स्लिप करेंगे 6 11 फंदों को हम उल्टा गेंगे अब हम पर सामने की तरफ आ जाते हैं को बहाकर आप किसी भी साइच का बना सकते हैं बच्चों के लिए बड़ों के लिए किसी के लिए भी आप बना सकते हैं और यह बहुत ही आराम दायक है और हमने तभी फंदों को उल्टा बुन दिया अब हम आ जाते हैं रॉंग साइड में रॉंग साइड से भी हम सभी फंदों को उल्टा बुन दिया लगबक 75 ग्राम में यह हमारा नेक वार्मर कंप्लीट हो बनाना भी आसान है इसे पिंग्नर्स भी आसान है से बना सकते हैं उल्टा उल्टा बुन कर हम इस नेक वार्मर को बनाएंगे और दीखे कितना कुब्सूरत है हमने सभी फंदों को बने मुझे अब भी 7 रहे अब फिर हम सामने की तरफ है तो हमने अब 25 रहे अल्वर्टा यहीं से लौट जाएंगे पहले पंदे को स्लिप करेंगे शेस 23 स्टिचेज को हम उल्टा वोलेंगे अब हम पिर सामनी की तरफ हैं और इस लाइन में हमें से 12 पंदों को ही बिनना है तो दो हुआ, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा और फारा फिर हम यहीं से टर्न कर जाएंगे पहले कंदे को स्लिप करेंगे शेस ग्यारा पंदों को हम उल्टा वुरूते हुए अब हम फिर आजाते हैं सामने के तरफ और यह हमारा पाइनल लाइन है तो पहले कंदे को स्लिप करेंगे और को अपनी ओर करेंगे अगले कंदे को उल्टा वुनेंगे और पहले वाले कंदे को चाहा देंगे पीछे पंदे पे उतार लेगे नेक्स्ट पंदे को उल्टा वुनेंगे पीछे वाले पंदे को आगे वाले पे उतार देंगे देखे अपरांस हमारे पंदे को जोना शुरू हो गया है एक पंदे को उल्टा वुनेंगे पीछे वाले पंदे को आगे वाले पे उतार देंगे को बोट करो कि पिस्से वा ले लेष्ट को आगे वाजे पर उठांट से जाएंगे सारे वाइनद अफ करेंगे तो देखिए फ्रैंट्स अब ही तब ही फंदे बाइंड आफ हो गया है अगर हम इसे काट लेंगे और इस लूप पे इसको निकाल लागे पकुलब्ल देखिए यह हमारा नेकपना तैयार होगा है इसमें में बस अरगनाये अरगें सेस्सेक इनलगा पुरिदा आपको दिखाते हो इण różशी यह फूर यह मैंने इसकर एसको करके दिकाल दिया है यह दिखाई नहीं देगा आगे से ना पीछे से यह दिखाई नहीं देगा तो देखें फ्रेंड्स यह खुबसूरत सा नेक वर्मर बनके तयार है आशा है आपको पसंद आया होगा तो यदि आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब थैंक्स फर वाचिंग